हेलो बच्चों, let's read this question. The question says a piece of chalk immersed into water emits bubbles in all directions. Why? तो इस क्वेश्चन के अंदर हमें पूछा गया है कि यदि हमारे पास एक चौक है, इसको वाटर के अंदर इमर्ज कर देते हैं तो इससे सभी डायरेक्शन के अंदर बबल्स निकलते हैं, तो ऐसा किस कारण से होता है? तो बात करते हैं की कंसेप्ट की। तो इस क्वेश्चन के लिए जो की कंसेप्ट हम यूज करेंगे, ये हमारे पास की कंसेप्ट क्या होगा? की कंसेप्ट ये इस क्वेश्चन के लिए होगा कैपिलरी एक्शन। कैपिलरी एक्शन क्या होता है ये देखेंगे, और किस प्रकार से ये चौक को इमर्ज करने पर इफेक्टिव होगा वो भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पे यदि मैं बात करता हूँ कैपिलरी एक्शन की, तो कैपिलरी एक्शन बेसिकली होता क्या है? किसी भी कैपिलरी ट्यूब के अंदर या नैरो ग्लास ट्यूब या नैरो कोई भी ट्यूब हो, ग्लास ट्यूब की जरूरी नहीं है, कोई भी नैरो ट्यूब के अंदर वाटर का लेवल राइज या डिप्रेस होना वो हमारे पास क्या कहलाता है? कैपिलरी एक्शन कहलाता है। तो इसके स्टेटमेंट की यदि बात करें, राइज, यहाँ पे यदि मैं बात करता हूँ राइज और डिप्रेशन, राइज और depression in the level, rise or depression in the level of a liquid, level of a liquid into a small, into a small narrow tube, narrow tube is known as capillary action, is known as capillary, known as capillary action. तो इसको क्या बोला जाता है? कैपिलरी एक्शन बोला जाता है। तो यहाँ पे यदि मैं कोई एक कंटेनर बनाता हूँ जिसके अंदर मेरे पास क्या है? वाटर है, ये मेरे पास वाटर है। अब यदि इसके अंदर मैं कोई कैपिलरी ट्यूब इमर्ज कर देता हूँ, अब यदि इसके अंदर मैंने कोई भी कैपिलरी ट्यूब इसके अंदर इमर्ज कर दी कुछ इस तरह से, तो इसके अंदर जो वाटर का लेवल होगा वो या तो राइज करेगा या डिप्रेस करेगा। यहाँ से मैं मान लेता हूँ कि जो वाटर का लेवल है वो इसके अंदर राइज कर जाता है। तो इसके जो राइज करने का ये फिनोमिनन है या प्रॉपर्टी है, इसको क्या बोला जाएगा? कैपिलरी एक्शन बोला जाएगा। तो अब ये हमारा हो जाएगा की कंसेप्ट। इस की कंसेप्ट की हेल्प से इसका सॉल्यूशन देखते हैं क्वेश्चन का। तो यहाँ पे यदि बात की जाए सॉल्यूशन की, तो सॉल्यूशन हमारे पास क्या होगा? यदि हमारे पास कोई चोक है तो चोक के अंदर काफ़ी सारी वेरियस स्मॉल कैपिलरीज होती हैं और इन कैपिलरीज के अंदर जब वाटर राइज करता है तो जो एयर होती है इन कैपिलरीज के अंदर फिल की हुई या फिल फिल्ड जो एयर होगी वो बाहर निकलेगी, जिसकी वजह से बबल्स बनते हैं। तो यहाँ पे यदि मैं स्टेटमेंट के रूप में लिखना चाहूँ तो क्या होगा? There are there are various there are various capillaries there are various capillaries inside inside a choke. Choke के अंदर क्या होती है? कैपिलरीज होती है। और जब वाटर क्या करेगा, इन कैपिलरीज के अंदर जाएगा, यहाँ पे हमारे पास क्या है, वाटर है, ये जाएगा कैपिलरीज के अंदर, कैपिलरीज के अंदर ये वाटर जाएगा, तो जो एयर होगी, एयर क्या करेगी, immersed आउट। एयर जो होगी कैपिलरीज के अंदर immersed आउट होगी और ये क्या फॉर्म करेगी, ये फॉर्म करेगी बबल्स। तो ये कंसेप्ट रहता है बबल फॉर्म होने का कि चोक को वाटर के अंदर इमर्ज करने पर बबल क्यों बनते हैं। तो ये इसके पीछे का बेसिक कंसेप्ट होता है, बेसिक रीजन होता है। So this is the final answer. I hope you understood it well. Best of luck. Thank you.